गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? शीत युद्ध का प्रभाव। इससे पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा था? शीत युद्ध क्या है और शीत युद्ध के क्या कारण हैं। ठीक है? तो आज हम लोग पढ़ेंगे प्रभाव। सबसे पहले शीत युद्ध का जो प्रभाव था उसको दो शीर्षकों में बांटा गया था। दो शीर्षक माने दो भागों में बांटा गया था। पहला था लाभकारी प्रभाव और दूसरा था हानिकारक प्रभाव। जब कोई युद्ध होता है तो उसका लाभकारी प्रभाव और हानिकारक दोनों ही प्रभाव पड़ता है। तो लाभकारी प्रभाव पहले हम लोग पढ़ेंगे, जिसमें शांतिपूर्ण सह अस्तित्व को प्रोत्साहन, यानी कि दोनों महाशक्तियों के मध्य शीत युद्ध की जो भयावना, भयावता यानी या भयावह की स्थिति थी, उसके कारण ही संपूर्ण विश्व में विभिन्न देशों के मध्य शांतिपूर्ण सह अस्तित्व को प्रोत्साहन मिला। गुटनिरपेक्ष आंदोलन की उत्पत्ति, यानी जब दोनों महाशक्तियों यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ में शीत युद्ध के कारण संपूर्ण विश्व दो प्रतिद्वंदी गुटों में बट गया था। इन दोनों गुटों में सम्मिलित होने से बचने के लिए ही गुटनिरपेक्ष आंदोलन का जन्म और विकास हुआ। नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की धारणा का जन्म। गुटनिरपेक्ष आंदोलन में सम्मिलित अधिकांश देशों को अल्प विकसित देश का दर्जा प्राप्त था, यानी कि वो देश जो है वो पूरी तरह से विकसित नहीं थे, इसी कारण उनको अल्प विकसित देश का दर्जा प्राप्त था। इन देशों के समक्ष जो है सबसे बड़ी चुनौती अपने देश का आर्थिक विकास करना था। बिना टिकाऊ विकास के कोई भी देश सही अर्थों में स्वतंत्र नहीं रह सकता था, उसे धनी देशों पर ही निर्भर रहना पड़ता था। क्यों? क्योंकि उसके पास इतने साधन नहीं थे। इससे वो उपनिवेश देश भी हो सकता था, इसमें वो उपनिवेश देश भी हो सकता था जिसमें राजनीति आज़ादी हासिल की गई। इसी सोच के कारण नौ अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की धारणा का भी जन्म हुआ। फिर है आपका प्रौद्योगिक विकास, यानी शीत युद्ध के कारण ही समत, समस्त विश्व में परमाणु शक्ति के क्षेत्र में प्रौद्योगिक प्रोत्साहन या प्रौद्योगिक विकास को भी प्रोत्साहन मिला। फिर दूसरा आपका क्या है, हानिकारक प्रभाव। विश्व का दो गुटों में विभाजन, यानी शीत युद्ध के कारण ही विश्व का दो गुटों में विभाजन हो गया था। एक गुट संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ हो गया और दूसरा गुट जो है वो सोवियत संघ के साथ हो गया। इन गुटों के निर्माण से दोनों ही गुटों में सम्मिलित देशों को अपनी स्वतंत्र विदेश नीति के साथ भी समझौता करना पड़ा तथा जो गुट जो किसी गुट में सम्मिलित नहीं हुए थे, यानी जो देश किसी भी गुट यानी इन दोनों गुटों में सम्मिलित नहीं थे, उनके ऊपर भी दबाव बनाया गया कि वो किसी गुट में शामिल हो जाएं। फिर सैनिक गठबंधनों की उत्पत्ति हुई और शस्त्रीकरण को भी बढ़ावा मिला। जब इसी तरह से शीत युद्ध में आपसी मतभेद बना रहा तो शस्त्रीकरण को भी बढ़ावा मिला। निशस्त्रीकरण की असफलता, यानी कि शीत युद्ध के निरंतर तनाव भरे वातावरण से मुक्ति पाने के लिए कई देशों द्वारा निशस्त्रीकरण के प्रयास किए गए, लेकिन इसमें इनको सफलता हाथ नहीं लगी। और उसके बाद फिर क्या, भय व संदेह के वातावरण का जन्म हो गया। यानी कि जब शीत युद्ध यानी युद्ध होता है तो उसके बाद क्या होता है, भय होता है लोगों के अंदर। तो ऐसे ही शीत युद्ध के कारण भी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भय और संदेह का वातावरण बना रहा, जो कि शीत युद्ध की समाप्ति तक चलता रहा। फिर उसके बाद क्या है आपका, निश परमाणु युद्ध का भय, यानी कि द्वितीय विश्व के विश्व युद्ध के दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका ने जापान पर परमाणु बमों का प्रयोग किया था। इसी होड़ के कारण ही सोवियत संघ ने भी परमाणु अस्त्रों का विकास किया। क्यों? अगर कोई एक देश दूसरे देश पे हमला करेगा तो दूसरा देश भी अपने बचाव में तो तैयार रहेगा, क्यों बच्चों? तो इसीलिए जो है संयुक्त राज्य ने भी अपने परमाणु अस्त्रों का विकास किया। फिर उसने दोनों महाशक्तियों के मध्य शांति संतुलन स्थापित हुआ, लेकिन इनके बीच सैन्य स्पर्धा भी अत्यधिक बढ़ने लगी। क्यूबा मिसाइल संकट के समय जो है समस्त विश्व को ये लगने लगा था कि दोनों महाशक्तियों के बीच में परमाणु युद्ध ज़रूर होगा, लेकिन ये फिर ये युद्ध जो है क्या हो गया, ये टल गया। क्यों टल गया? क्यों? क्योंकि ये हम क्या पढ़ रहे हैं बच्चों, शीत युद्ध का दौर, यानी कि जब शीत युद्ध का दौर होता है यानी कि शीत युद्ध के कारण ही ये संकट टल गया। शीत युद्ध के कारण विश्व की राजनीति का विभाजन भी दो शक्तिशाली गुटों में हो गया था, संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ। इस गुट में बंटने को ही हम ध्रुवीकरण कहते हैं। तो द्विध्रुवी ध्रुवीकरण यानी कि बायो बीपोलर का भी नाम दिया गया। दो ध्रुवीय विश्व का आरंभ, दोनों ही अपनी शक्तियाँ बढ़ाने की होड़ में लगे रहते थे। सारा विश्व दो गुटों के मध्य बट गया था। अगर कोई भी राष्ट्र इन महाशक्तियों से अलग रहकर अपना अस्तित्व नहीं रख सकता था। दो गुटों के मध्य विभाजन सर्वप्रथम यूरोप में हुआ था। पश्चिमी यूरोप के अधिकांश जो देश थे वो अमेरिका के गुट में और पूर्वी यूरोप के जो देश थे वो सोवियत संघ के गुट में शामिल हो गए थे। इसी कारण ये गुट यानी कि खेमे जो है वो पश्चिमी और पूर्वी गठबंधन भी कहलाए। पश्चिमी गठबंधन यानी कि अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में उत्तर अटलांटिक संधि संगठन यानी कि नाटो की स्थापना की गई। इसमें 12 देश शामिल थे। संगठन ने घोषणा की कि नाटो में शामिल सभी देश एक दूसरे की सहायता करेंगे। पूर्वी गठबंधन को वारसा संधि के नाम से जाना गया। इसका नेतृत्व सोवियत संघ ने किया था, जिसकी स्थापना 1955 में हुई और इनका मुख्य कार्य क्या था? नाटो में शामिल देशों का मुकाबला करना। बच्चों, कुछ प्रश्न आप नोट कर लीजिए, जिसे कि कर लीजिएगा। पहला प्रश्न है, ध्रुवीकरण का क्या अर्थ है?
दूसरा है, बी पोलर किसका नाम है? तीसरा प्रश्न है, दो गुटों के मध्य विभाजन सर्वप्रथम कहाँ हुआ? चौथा प्रश्न है, दो गुट किस नाम से जाने गए? नाटो की स्थापना कब हुई और वार्सा संधि क्या है? ये प्रश्न आप अपने कॉपी में कर लीजिएगा बच्चों। और कल हम लोग यानी कि हम लोग कल क्या पढ़ेंगे? गुट निरपेक्षता क्या है और इसका क्या अर्थ है।